दिवाली आते ही दियों की जगमगाहट से हर घर रोशन होता है, लेकिन दिल को असली खुशी तब मिलती है जब आप इतने खूबसूरत दिए खुद से बना पाएँ घर पर, वो भी कम बजट के अंदर अंदर। हेलो दोस्तों, मैं हूँ मारावत और हमेशा की तरह आज भी हम water candle आइडिया लेकर आए हैं। पानी से दिए जलाएंगे आज हम और सारी टेक्निक्स, सारी तरकीबें बताएंगे जो आपको हमेशा परेशान करती हैं। काफ़ी लोगों को ये शिकायत होती है कि उनकी जो बाती है, दिए हैं, पानी के अंदर डूब गए या फिर बहुत ही कम टाइम चले, लेकिन हमारे ये दिए चार घंटे से ऊपर हो चुके हैं, अभी भी जल रहे हैं। ये सभी चीज़ें आगे वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को ध्यान से देखें और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। आज हम पानी वाले दिए बनाएंगे। आइए देख लेते हैं इसके लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी। हमें चाहिए होंगे कुछ ग्लास। हमने कांच के ग्लासेस लिए हैं, आप प्लास्टिक के ग्लास जो डिस्पोजल ग्लास होते हैं वो ले सकते हैं, कांच के बाउल ले सकते हैं। ये दिखने में खूबसूरत लगते हैं और ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होंगे। आप इन्हें दोबारा से इस्तेमाल में ले सकते हैं। हमारे पानी वाले दिए खूबसूरत दिखे, इसके लिए कुछ एसेसरीज चाहिए होंगी और रियल ब्यूटी तो नेचुरल चीज़ों से ही आती है, तो हमने यहाँ पर कुछ फ्लावर्स ले लिए हैं, कुछ पेटल्स ली हैं और कुछ बेकार पड़ी चीज़ें जिन्हें आप एक बार इस्तेमाल में लेकर छोड़ देते हैं या फिर फेंक देते हैं। यह है राखी जो कि पुरानी है और कुछ पत्तियां, नेचुरल पत्तियां, कुछ रुई की बाती लंबी या फिर गोल वाली, और ये है पानी की वाटर बॉटल जो प्लास्टिक बॉटल आती है, इसे इस्तेमाल में लेंगे। या फिर आप O H P plastic sheet ले सकते हैं, या फिर आप दाल चावल की थैली जो मोटी हार्ड प्लास्टिक शीट्स आती हैं वो ले सकते हैं। हम इस DIY के लिए वाटर बॉटल का इस्तेमाल करेंगे। ये ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड है और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। बहुत ही सावधानी से इसके राउंडल्स यानी कि गोल टुकड़े काट लेंगे। जितने भी बड़े ग्लास या बाउल्स हैं आपके, उसी हिसाब से मेज़र करके इनके गोल टुकड़े काट लेंगे। इनकी शेप एकदम गोल निकल कर आए, इसके लिए आप किसी भी चीज़ की हेल्प से इन्हें गोल ऐसे शेप दे सकते हैं। अब यहाँ पर हमें सेंटर पे होल करना है, तो किसी भी नुकीली चीज़ से सेंटर में होल कर लीजिए ताकि बाती इसके अंदर आप पिरो सकें। आप लंबी या गोल बाती कोई भी ले सकते हैं। यदि आप रुई की बाती घर पे बनाना देखना चाहते हैं तो इसकी वीडियो भी हम आपके साथ शेयर कर देंगे, बस आप कमेंट कीजिएगा। यदि आप गोल बाती इस्तेमाल में लें तो नीचे से आप इसको ऐसे थोड़ा सा खोल दें ताकि प्लास्टिक शीट पे एक बैलेंस बना रहे और ये पानी पे टिकी रहे। नेक्स्ट स्टेप में आपने ग्लासेस के अंदर पानी पोर करना है, तीन चौथाई हिस्सा यानी कि ऊपर का एक हिस्सा खाली रखना है। एंड then इसके अंदर खूबसूरत से एसेसरीज जैसे कि ये कलरफुल स्टोन्स या फिर वाइट स्टोन्स, राखी, या फिर आप इसके अंदर मोती भी ऐड कर सकते हो, नेचुरल फ्लावर्स और लीव्स ऐड कर सकते हैं। मेरे पास एक की रिंग पड़ा था, ये मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया है। अब इस वीडियो के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड टेक्निक्स। अगर आपकी बाती पानी में डूबने लगती है, इसके लिए आप क्या करें, कुछ फ्लावर्स की पेटल्स ले लें और ऐसे पानी में ऊपर तैरा दें। ये डूबती नहीं है, ऊपर ही फ्लोट करती रहेंगी। नेचुरल पत्तियां ले लें, ये दिखने में भी खूबसूरत लगती हैं। ये चीज़ें आपके प्लास्टिक शीट को सपोर्ट करेंगी, बैलेंस बनाए रखेंगी, उन्हें डूबने नहीं देंगी। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप है।
इस वीडियो में। हम इन्हें बोलते हैं पानी वाले दिए, लेकिन जलेंगे ये तेल से ही। तो अब आप कमाल देखेंगे, पानी के ऊपर तेल डालेंगे, तेल ऊपर फ्लोट करता रहेगा, जिससे आपके दिए जल पाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच तेल हर ग्लास में पोर कर दिया है। ये दो बड़े चम्मच तेल जलेगा चार से पाँच घंटे से भी ज़्यादा। अब नेक्स्ट स्टेप के अंदर आप बाती को किस तरीके से प्लेस करेंगे, पहले ऊपर टॉप पे थोड़ा सा तेल लगा लें इस तरीके से, उसके बाद इसे ऐसे सेंटर में प्लेस कर दें। अब नीचे जो पेटल्स हैं ये इसका बैलेंस बनाकर रखेंगे, इसे डूबने नहीं देंगे। लीजिए झटपट तैयार है ये पानी वाले दिए। अब बस इन्हें रोशन करना बाकी है। इस दिवाली आप इन्हें ज़रूर बनाएं और अपना घर रोशन करें और इन दियों की जगमगाहट से आपका दिल ज़रूर खुश होगा, इस बात की गारंटी है। यदि आप फ्रेगनेंस वाले water candle चाहते हैं तो आप तेल फ्रेगनेंस वाला यूज़ करें या फिर किसी भी तरीके की फ्रेगनेंस इसके अंदर ऊपर से ऐड की जा सकती है। दोस्तों, अगर आप हमारे पिछले water candle ideas देखना चाहते हैं या फिर और भी DIY देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें, हम आपके साथ वीडियो शेयर कर देंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Happy Diwali in advance and thank you so much for watching this video. Have a great day.